देव भूमी फिर होई कलंके चौकलेट खिलाने के बहाने पांच साल की मासूम के साथ दरिंदिगी की कोशिश देव भूमी में अब हैवानों की संख्या बढ़ती जा रही है ये हैवान न महलाओं को छोड़ रहे हैं और न मासूम बच्चियों को चार साल की मासूम के साथ गैंगरेप की घटना को अभी दो दिन भी नहीं हुए थे कि पांच साल की मासूम के साथ छेड़ चाड़ का मामला सामने आ गया मासूम के साथ दरिंदिगी का ये मामला भी उसी उद्दम सिंग नगर से सामने आया है जहां चार साल की मासुम के साथ दो दिन पहले तीन नाबालिगों ने दरिंदिगी की थी रुद्रपुर की आदश नगर में एक पांच साल की मासुम बच्ची अपने घर के बाहर खेल रही थी तबी पुडोस कराहुल नाम का युवक वहां आया और मासुम को चौकलेट दिलाने के नाम पर अपने कमरे मिले गया कमरे का दर्वाजा बंद कर उससे छेड़ छाड़ करने लगा मासुम बच्ची ने देखा तो उसको लगा कि कुछ गलत हो रहा है तो वो घबरा गई और चीखने लगी जिसके बाद आरोपी डर के मारे वहां से भाग गया मासुम बच्ची घर पहुँची तो उसने अपने साथ हुई आप भी थी अपनी मा को बताई इसके बाद परजनों ने 112 पर इसकी सूचना दी सूचना मिलने के बाद पुलिस ने ततकाल मुकदमा दर्जी किया और आरोपी की तलाश को चंद घंटों में ही गिरफतार किया जब मौके पर पहुँचे तो हमने पूरी घटना की जानकारी ली वहां पर उक्षा दिकारी गड़ भी पहुँचे तो यह पता चला कि यह लड़का इसको बहला फुसला के चॉक्रिट कुलाने के बहाने अपने कमरे पर ले गया और वहां जाकर इसका जबरदस्ती करने की कोशिश की लड़की चोटी भी बढ़ समझदार थी उसको लगा कि कुछ गलत हो रहा है मेरे साथ दर्वाजा बंद किया गया कमरे का तो वह चीखी जब वह चीखी तो अभ्यूब जो था हमारा डर गया और यह लड़की भाग कर अपने घर आ गई और इसमें घर वालों को पूरी जो भी घटना थी वो बताए जो परिवार था उसने तुरंट पुलिस को सूचना थी और हमें यहां बुलाया इसके बाद पीडिता जो बच्ची थी उसकी मेडिकल की कारवाई की गई और तुरंट F.I.R. संजिक्रित की गई है सेक्शन में जो पॉक्सों के सेक्श जिले में क्राइम का ग्राफ न बढ़ता, हात्या लूट, तपरण और रेप की सबसे जादा मामले उतरा खंड में उदमसिंग नगर जिले से ही आ रही है मैलाओे पर हो रहे अपरात के मामले में भी उदमसिंग नगर प्रुदेश में नमबर वन है उद्रम्सिंग नगर से पंजाब केसे टीवी के लिए निजामुदीन शेक की रिपोर्ट